आज नवरात्री का पाचवा दिन है नवरात्री के पाचवे दिन सकंदमाता की पूजा की जाती है सकंदमाता को वादस्यली की मूर्ती माना जाता है मान्यता है कि इन की पूजा करने से संतान योग की प्राप्ती होती है आज अश्विन माह के शुकलपक्ष का पाचवा दिन यानि की सकंदमाता की पूजा की जाती है सकंद माता को माधूर का स्वरूप माना चाता है सकंद माता की पूजा करने से आत्मविश्वास में वृध्धी होती है शत्रु का भै समाप्त होता है जीवन में आने वाले संकटों को माधूर करती है नवरात्री में सकंद माता की पुजा करने से बल और ज्यान में भी वृध्य होती हैं कहा जाता है कि जिन लोगों को त्वच्चा संबंधी रोग होते हैं अगर वे सकंद माता की पुजा वीधी पुर्वक करते हैं तो उन्हें रोग में आराम मिलता है बहतर स्वास्त के लिए भी मास कंद माता की पूजा करने की परंपरा है संतान प्राप्ती के लिए भी मास कंद माता की पूजा की जाती है